Good morning students, how are you all? In this video we are going to learn our Marigold, a textbook in English for class 4th. हमने अपने क्लास में लास्ट में क्या करा था कि जो पोएम की एक्टिविटीज़ थी सारी की सारी कंप्लीट की थी। आज हम करेंगे जो स्टोरी दी गई है, देखिए the giving tree. This is the story of a tree जो हमेशा हम हमको कुछ ना कुछ देती ही रहती, देती ही रहती है, ठीक है। So let's start this story. How do you feel when you help someone? आपको कैसा फील होता है जब आप किसी की हेल्प करते हो? How do you feel when you share your things with others? आप कैसा फील करते हो जब आप अपने पास जो थिंग्स होते हैं दूसरे के साथ शेयर करते हो? जैसे कि आप अपना टिफिन बॉक्स कभी कभी शेयर करते हो, है ना, किसी को पेंसिल चाहिए होती हो तो आप देते हो। Read this play and know how a tree feels when it helps a boy. इस बॉय को ट्री ने किस तरह से हेल्प किया ये हम देते देखते हैं। ये एक तरह का प्ले है और प्ले में हमेशा जो बोलता है ना वो उसे क्या कहते हैं, नैरेटर। चलिए देखते हैं नैरेटर क्या कहते हैं। Once there was a tree and it loved a little boy. एक बार एक ट्री था और उसे कौन पसंद था, एक छोटा सा बच्चा। Every day the boy would visit the tree and enjoy its company. Every day यानी कि रोज़ वो जो बच्चा था ट्री के पास जाता था। विजिट मीन्स उसे देखने जाता था और वो ट्री को उसकी कंपनी बहुत पसंद थी। किसकी, इस बच्चे के साथ। देखिए ट्री, अब ट्री बोलता है come here my boy, come and climb up my trunk and swing from my branches. Tree कहता है कि कम here my boy, कहता है कि बॉय तुम यहाँ पर आओ एंड क्लाइंब अप मेरे ट्रंक। ट्रंक किसे कहते हैं पता है ना, जो पेड़ होता है ना जिसके ऊपर से हम ऊपर चढ़ते हैं उसे कहते हैं ट्रंक। कहता है उसके ऊपर चढ़ो and swing from my branches. Branches जो छोटी छोटी डाली होती है उसे कहते हैं, उसके ऊपर तुम स्विंग करो यानी कि झूला झूलो। आपने भी झूला झूला होगा कभी कोई ट्री के ऊपर, है ना। चलिए अब देखिए बॉय, देखिए ब्रैकेट में लिखा गया है स्विंगिंग फ्रॉम ब्रांचेस। बॉय क्या कर रहा है, स्विंग, वो झूल रहा है ब्रांचेस के ऊपर। आ what fun, कितना मजा आ रहा है, बॉय कहता है। And tree said are you hungry? Hungry means वो पूछता है क्या तुम्हें भूख लगी है। ईट माय एप्पल्स, तुम मेरे एप्पल्स खा जाओ। Tree said Are you hungry? Eat my apples. And the boy said, eating apples, वो एप्पल खा रहा है। How delicious. ये डिलीशियस मीन्स कि ये कितना टेस्टी है। And narrator said, when the boy was tired, he slept under the tree. Narrator कहते हैं कि जब वो बॉय वहाँ पर खेल खेल कर थक जाता था, वो सो जाता था। कहाँ पर? Under the tree. The tree was happy to give he shade. Shade यानी कि छाँव। जब हमें बहुत धूप लगती है तो हम पेड़ के नीचे जाकर बैठ सकते हैं ना, तो वो ट्री बहुत खुश होती थी क्योंकि वो अपना शेड, अपनी छाँव उस बच्चे के ऊपर था, ऊपर था और बच्चे, बच्चा वहाँ पर सो जाता था। बट टाइम वेंट बाय, उसी तरह से टाइम जाता रहा। And the boy grew older, फिर वो बच्चा था थोड़ा सा बड़ा हो गया। एंड वेंट अवे, वहाँ से चला गया। The tree was often alone, वो वहाँ पर ट्री जो था वो अकेला रह गया। आफ्टर सम ईयर्स, थोड़े सालों बाद। One day the boy come, the boy came to tree, एक दिन वो लड़का वहाँ पर आया। And the tree was very happy, बहुत सालों के बाद जब वो लड़का वहाँ पर आया तो वो जो ट्री था बहुत ही हैप्पी हो गया। एंड then देखिए, the tree said, come boy, come and climb up my trunk. वो कहता है कि आओ और मेरे ट्रंक के ऊपर चढ़ो। And swing from my branches, मेरी ब्रांचेस के ऊपर चढ़ो और स्विंग यानी कि झूला झूलो। चलो, and then boy said, I am too big to climb and play. मैं बहुत बड़ा हो गया हूँ कि अब मैं क्लाइंब ऊपर नहीं चढ़ सकता और खेल नहीं सकता। I want to buy things and have fun. मुझे तो चीज़ वस्तुएँ खरीदनी है, मुझे फन, मुझे मज़ा करना है। I want some money, उसके लिए मुझे कुछ मनी यानी कि पैसे चाहिए। Can you give me some money, क्या तुम मुझे कुछ मनी यानी कि मुझे कुछ पैसे दे सकते हो? तो ट्री कहता है I am sorry but I have no money. वो माफ़ी माँगता है कि I am sorry, मेरे पास तो पैसे नहीं है। I have only leaves and apples, मेरे पास तो सिर्फ पत्ते हैं, लीव्स यानी पत्ते और एप्पल्स है। You can pluck my apples and sell them in the market. तुम मेरे एप्पल्स ले लो। प्लक, प्लक करना मीन्स उसे वहाँ से जल्दी से तोड़ लेना एंड सेल, सेल करना मीन्स मार्केट, मार्केट में जाकर उसे बेच दो। Then you will have money, उसके बाद तुम्हारे पास पैसे आ जाएँगे। नरेटर क्या कहते हैं उस वक्त? The boy happily plucked the apples and carried them away. Boy ने तो अच्छे से एप्पल्स प्लक यानी कि उतार लिए वहाँ से और लेकर वहाँ से चला गया। The tree was also happy, tree भी खुश हो गया। But the boy stayed away for a long time and the tree was sad. बहुत टाइम तक बॉय वापस ही नहीं आया, इसलिए ट्री फिर से सैड यानी कि उदास हो गया।
One day the boy come back and the tree shook with joy. एक दिन अचानक से वो बच्चा, वो जो बॉय था वो वापस आया और ट्री एकदम से शुक विथ जॉय, एकदम से खुश हो गया। उसके बाद उस ट्री को देखकर बॉय, उस बॉय को देखकर ट्री कहता है, come boy come and climb up my trunk, swing from my branches, eat my apples, play in my shade and be happy. वो ट्री कहता है कि आओ बच्चे, तुम मेरे ट्रंक के ऊपर चढ़ो, मेरे ब्रांचेस के ऊपर झूला झूलो, मेरे एप्पल्स खाओ और मेरे शेड के नीचे रहो और खुश रहो। बॉय कहता है, I am too busy to climb trees, मैं तो बहुत बिजी हो गया हूँ कि, कि ट्री के ऊपर चढ़ूँ। I am getting married, मेरी तो शादी होने वाली है। And I need a house for my wife, मेरी वाइफ के लिए मुझे हाउस चाहिए। एंड चिल्ड्रन, देखिए मेरे बच्चे और मेरे चिल्ड्रंस के लिए मुझे हाउस चाहिए। Can you give me a house, तुम मुझे एक घर दे सकते हो क्या? चलिए then tree से I have no house, मेरे पास हाउस नहीं है। But you may cut off my branches and build a house, लेकिन तुम मेरी ब्रांचेस यानी कि मेरी जो पेड़ की डालियाँ है उसे कट कर कर अपना हाउस बना सकते हो। नैरेटर कहते हैं, so the boy cut off the tree's branches and carried them away to build a house. वो उसकी ब्रांचेस काट कर चला गया घर बनाने के लिए। The tree was very happy, tree तो बहुत खुश हुआ। But the boy stayed away for a long time, फिर से वो बहुत सालों तक नहीं आया। And the tree was sad again, और फिर क्या होता है कि ट्री फिर से सैड हो जाता है। ठीक है, तो आज हम आज की जो स्टोरी है इतनी रखते हैं। इसके बाद क्या होता है, क्या वो बॉय वापस आता है और उसके बाद वो क्या मांगता है, ये सब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके।